हेलो गाइस इस में शिल्पर शिवास्तवा आप देख रहे हैं NBT TechEd और आज मैं आपके साथ करने जा रही हूं Realme Narzo 60 Pro की Unboxing Realme ने भारत में अपना Narzo 60 Pro launch कर दिया है हमारे पास जो वेरियंट आया है वो 12GB RAM और 8TV Storage Company ने इसमें दिया यानि कि आप इसमें काफी कुछ सेव करके रख सकते हैं इसके अलावा जो कलर आया है वो मार्स ओरेंज है अब इसमें और बाकी क्या-क्या features यह कए हैं इसकी build quality कैसी है इसका UI कितना क्लीन है अगर आप इस अब जानना चाहते हैं तो हमारा वीडियो एंड तक देखें तो चलिए शुरू करते हैं रियल मी नार्जो 60 pro की अन्बॉक्सिंग सबसे पहले मैं आपको उता दू कि कमनी ने कुछ features यहां पर highlight किये है इसमें company ने जो display दिया है वो 120 hertz curve vision display है इसके साथ ही 7050 chipset दिया गया है 100 megapixel का pro light camera दिया गया है इसके साथ 5000 इमेज की बैटरी दी गई है अब हम इस फोन को खोलते हैं और देखते हैं कि इसे company ने कैसा बनाया है सबसे पहले accessories देख लेते हैं इसके साथ क्या क्या accessories दी गई है इसके साथ यह cover दिया गया है manual है sim injector tool है इसके साथ company ने 80 watt का super book charging support दिया है इसके साथ ही यह cable दी गई है अब इन सब को side करते हो देखते हैं इस phone का first look जैसा कि मैंने आपको बताया हमारे पास जिसका color आया है वो mass orange है तो इस phone का look देखके आपको कोई phone I'm sure जरूर याद आ रहा होगा realme का ही phone है जिसे अब हाली में launch किया गया है realme 11 pro plus pro plus में और pro में दोनों में same design दिया गया है same panel दिया गया था बस वास्प में जो यहां पे stripe थी वो stripe इसमें नहीं है और यहां पे नार्जो की branding दी गई है इसका जो यह वाला पैनल है यह भी leather finish में ही दिया गया है sides panel भी काफी हद तक same है तो मुझे लगता है company ने design के मामले में दोनों को काफी हद तक similar रखा है बहुत जादा को चेंज नहीं किया है हला कि मुझे realme 11 pro plus का design भी काफी पसंद आया तो मुझे यह phone भी design के मामले में काफी अच्छा लग रहा है तो अब इस phone को on करते हों देखते हैं कि इसका जो UI है वो company ने किता clean बनाया है और इसमें बाकी features क्या क्या दिये गए है तो सबसे पहले हम इसके display की बात करेंगे और इसकी बाकी designing की बात करेंगे display इसमें 120 Hz कर दिया गया है curved panel है तो यह काफी premium लुक दे रहा है इसके अलावा कर UI की बात करें UI किता clean है तो इसे बहुत सारी pre-installed apps है इन apps को आप delete भी कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारी apps ऐसे होते जिससे आपको unwanted ads देखने पड़ते हैं जो experience smartphone का एकदम खराब कर देते हैं तो आप इने डिलीट भी कर सकते हैं तो इसका UI मैं कहूंगी के कंपनी ने बहुत ही जादा बराव बनाया एकदम clean नहीं है इसके बाकी features पे नजर डाल लेते हैं कि सबसे पहले इसके android version की बात करते हैं कंपनी ने इसमें android 13 दिया है जिसके साथ realme UI 4.0 का support दिया गया है एक TV storage दी गई है 12 GB तक की RAM है 12 GB तक की RAM को आप और 12 GB तक बढ़ा सकते हैं जैसके आप देख सकते हैं यहां तक इससे बढ़ा सकते हैं इससे बढ़ाने के बाद आपको phone को restart करना होगा और आपका जो phone है यह तो phone 5G support भी करेगा अब बैटरी की बात करते हैं इसमें आपको 5000 मेश की बैटरी दी गई है जिसके साथ 80 वाट को सूपर चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है इसमें dual rear camera दिया गया है पहला sensor इसका 100 Megapixel का उसकेंडरी सेंसर दो मेगा पिक्सल का फ़रेंगे तो यह तो बात हो सक फीचर की मोर पर जाएंगे तो आपको यह सारे फीचर्स भी मिल जाएंगे जिससे आप अपनी फोटोग्राइफ लेवल को इन्हांस कर पाएंगे अब बात करते हैं मल्टी टास्किंग के इनिशल लेवल पर इसकी मल्टी टास्किंग परफॉर्मेंस कैसी होगी इसके लिए हम कुछ आ पराका हैंग या लाग इशू समझ में नहीं आ रहा है तो रियल मी नार्जो 60 प्रो का मैंने आपको फर्स लुक तो दिखा दिया है इसका जो डिजाइन है मैंने आपको बताया कि रियल मी 11 प्रो सिरीज के जैसा है इसके अलावा इसमें और भी बहुत अच्छे फीचर्स ह आया है और इसकी फीचर सबसे जादा जो मुझे इसका फीचर पसंद आया है वो है इसकी एक टीवी स्टोरेज तो बाराजी बिराव और एक टीवी स्टोरेज का कॉमिनेशन जो है वो काफी अच्छा है बहुत टाइम बाद आइगेस पहली बारी देखने को मिला है तो इत पसंद आये हो तो उसे लाइक और शेर करना ना भूले साथ के साथ NBT TechEd को सब्सक्राइब करें